इस वक्त हम हैं कथ्थक एवन भरत नाट्यम विभाग के सामने यहां दित्ति संकाय के अंतरगत दो विभाग संचालित हो रहे हैं एक कथक और दूसरा भरत नाट्यम जिसमें डिप्लोमा के साथ-साथ डिग्री लेवल की भी सिक्षा दिया जाती है डिग्री में BA, MA, MFIL, MFIL के बाद भी रिसर्च की सुविधा यहां है और PhD का आवार्ड भी दिया जाता है और रित्य संकाय के अंतरगत और विद्यार्थियों की यदि बात कहूं तो चत्तिसगर प्रांत के साथ-साथ भारत के अनेक प्रांतों से विद्यार्थी यहां सिक्षा ले रहे हैं भारत ही नहीं विदेशों से भी विद्यार्थी यहां रित्य संकाय में अकसर होते हैं वर्तमान में स्विलंका के स्टूडेंट हमारे हाँ शिक्षा ले रहे हैं, और ये भी मैं जरूर कहना चाहूंगी कि इनरित्य संकाय के विद्यार्थी, नेशनल लेबल के आर्टिस्ट भी माने जाते हैं, यहाँ के विद्यार्थियों को नेशनल इस्तर पर प्रथमिस्थान उन्हें मिला है, मुझे लगता है कि यहां के विद्यार्थिओं का भावी से निश्यती उचली है. कि यहां पे अपने मैम से जो सीख रहे हूं, प्रफसर द्र मानरवी सिंग, उसे जो सीख रहे हूं, मैं चाहती हूं के मैं हहां पे त्रिपुरा पे जाके जो डांस निश्यती हूं, कि अनुरागी है, कथक सीखने के लिए इच्छूख है, उन लोग को जाके सिखा हूं, हम त्रिपुरा बहुत दूर पर जाता ही हासे, और ट्रांस्पोर्ट सिस्टेम भी हम लोग के यहां पे ज्यादा सुविदा जनक नहीं है, तो बहुत सारे स्टूडेंस हैं, जो चाहत र का नाम लेके जाओ कि मैं खरकर का प्रतिनी धित करो डोगए, तो टी, चाहर पांच, यहां के लेकित, साथ, आर नो, दा, जी, त्रेस, ताँर जी, जवता जाओ। यहां का चित्रकला विभाग यहां पर चित्रकला के साथ-साथ इसके थिहास पर पिएश्टी करने की सुविधा भी है हमारे हाँ यह फेकल्टिया बिजोल आट्स है दर्श्रकला संकाय बोलते हैं इसको इसमें हम बैचलर आफ फाइन आट्स की डिग्री देते हैं बैचलर आफ फाइन आट्स के अंतरगत चित्रकला है, प्रिंट मेकिंग है तता मुर्तिकला है इन तीनों विशे में हम जो है ग्रेजुशन देते हैं और पोस्ट ग्रेजुशन भी देते हैं MFA की डिग्री जो बच्चे BFA के लिए आते हैं वो 4 years डिग्री कोर्स है इसमें BFA में पहला साल होता है हमारे यहां के बच्चों के लिए foundation कोर्स है इसमें हम चित्रकला, मूर्तिकला तता printmaking तीनों विधाओं की जानकारी प्राइमरी जानकारी उनको देते हैं इसके बच्चों का इंट्रेस्ट होता है जिस विधा के तरफ रोजहान जैसा भी उनका है सेकंडियर से उनको वो ब्रांच एलोट कर देते हैं सेकंडियर से वो बच्चे फिर painting में अगर मालिज इंट्रेस्ट है तो painting में आते हैं painting की degree और तीन साल जोड़ करके complete करते हैं और उसके बाद फिर वो master degree अधिकरना चाहते हैं तो master degree करते हैं concerning subject में इस तरह से यह हमारी दिस्ट्रकला संकाए के जो बच्चे हैं अपनी education पूरी करते हैं जहां तक अब चित्रकला की बात है अगर हम separate बात करें तो चित्रकला में बच्चों को हम जो है पहले drawing सिखाते हैं basic drawing सिखाते हैं उसके जो compositional जो science है वो सिखाते हैं उसके जो भी अव बच्चों को लाते हैं हमारी कोशिस यह होती है बच्चों के साथ तो वे अपनी original जो thinking है उनके जो और इजनल विचार है और ओर इजनल जो भी उनका जो भी चातुर है जो भी कुछ उनके अंदर है वो बाहर निकल करके हैं हम हमारे हां मला हम बच्चे कोपी नहीं कर सकते क कोशिस यह होती है कि अपनी ओन स्टाइल डेवलब करकर के वो सामने देश के सामने आएगा जैसा कि आप जानते हैं हम खैरागड में हैं खैरागड कला और संस्कृती का संग्रहाले है संग्रहाले है प्राचीन मूर्तियों का जी हां अभी हम है प्राचीन मूर्तियों के संग्रहाले में और इस संग्रहाले की शुरुवात हुई थी सन 1976 में यह उमा महशर की प्रतीमा है जो की सेंड स्टोन पर बनी है और इसमें शेल्किये ने जो केलाश परवत को उठाया था रावन ने उसको दिखाया गया इसमें यह वरेश्वर शिव की प्रतीमा है जो बार्वी शिताबदी की है और इसमें यह नंदी पर आरुडु बताया गया है उमा महशर को और उस कथानक पर आधारीज है इसमें भागवत कुरान में कथा मिलती है इसमें विश्णु का जो मोहिनी रूप उन्होंने धारण किया था उस समय शिव उसको देखने ही पाए तो उसको वह देखने के लिए वापस विश्णु के पास गये थे और उन्होंने मोहिनी रूप देखा था और शिव को इसमें व्याख्यान मुद्रा में दिखा जाता है उसी उस पर यह मूर्ती बनाई जाती है इसमें भी उनको पूरा निवाज करती हुए नृत्य करती हुए इसमें नीचे में शव जब को बता आए जाता है उसके ऊपर यह नृत्य करती यह यह मों की शक्ती है और मेरती इनके साथ में देखिए इनके गण भी है साथ में जो नगन पूरी जो पृतिमा है यह बीज भूजी है जो कि शतिजगणम बहुत कम है और इनके उसमें हर उसमें किसी में इसमें भयावाता दिखाई करती है जैसे इनके पेट में व्रिष्चिक दिखाया जाता है बिच्छु दिखाया जाता है स्तन लटकते हुए दिखाया जाते है पस्लिया दिखाया जाती है नर्मुंड की माला पहने हुए है यह शव को पर पैर रखे हुए है और इनके जो अस्त्रिक शस्त्रे उसमें भी कपाल ये जो है उनको दिखाया जाता है और बीजभुजी होने के साथ में ये गजी चर्म लिये मृत्य करते हैं ये मिजियम भारती कला का इतिहा से उन संस्कृति भाग के अंतरगत है यहां जो एक भाग है और इसकी स्ठाबना 1977 में की गई जिससे के यहां के जो आसपास का पुरा तात्विक वेवह जो है या मूर्तियां जो बिखरी हुई है उनको एक इस्ठान पर ला करके विद्यारतियों को उसका प्रायोगी ज्यान कराए जाए क्योंकि सेद्धानतिक ज्यान तो उनको किताबों से हो जाता है प्रा उसके बाद से यह अस्तित्व में आया और यहां ट्रेजरी का पुराना स्टेट टाइम का एक बिल्डिंग था जो पुराना हो चुका है उसके बाद फिर जब जिर्ण शिर्ण हो गया तो यह नया भवन बनाए गया है यहां पर अभी तक कुछ लगभग डेढ़ सो प्रति संग्रहित की गई है इसके अलावा यहां पर कुछ पेंटिंग विभाग में पेंटिंग भी हैं यहां कुछ रेयर संगीत के दुरलब बाद दी भी हैं जो कि यहां की जो मुजिक यूनिवर्सटी उसकी प्रकृति के हिसाब से उनको संग्रहित करके रखा गया है जो कि सच मुझ इस विशुविद्याले को सवारने में किसी ने कोई कसर नहीं छोड़ी है और इसका सबूत है यह विशाल लाइबरेरी जहां 43,000 से धिक किताबे हैं आपके ग्यान का विस्तार करने के लिए और यहां ठीक मेरे सामने हैं इन कलाओं से संबंधित आडियो और वीडियो क्लिपिंग का विशाल संग्रह में यहां जानकारी झाटनमें jakieś इन किताबेजयों क्या विशाल लाइबरेरी भीष्याल की लाइब हैं क्या शिवांत्व मेरे साथे जहां किताबड़ी, पटेजयों कैब अन्यों से बातमिय हैं जैसा आपको मालूम है इस विष्विध्याले की स्थापना 1956 में हुई है और विष्विध्याले की स्थापना के बाद से ही इसी ग्रंथाले का विकास प्रादम हो गया था और आज की स्थिति में हमारे पास लगभग 40,000 से अधिक किताबे हैं पत्रिकाओं के जो संगीत और से सम्द्धित दो हजार से अधिक वेग वैलूम से हैं उसके लावा हम जो है ना पैंतालिस जनर्स हम अभी सोध पत्रिका जो है नो क्राइक कर रहे हैं जिनमें से विजूल आट्स फेकल्टी की जो किताबें हैं वो बहुत महत्युपूर्ण है विज्वाइशी प्रकासन भी है वह सब्भम संग्रहित करके विद्यार्थों को उपलब्द करा रहे हैं तो हमारे किताबें लगवाग सौव वर्षिया उससे पुरानी वी किताबें बहुत सारे उपलब्द हैं जो कि अत्ति दुरलव हैं और संगीत में भी कुछ बहुत स सेडी हैं ग्राफोन रिकार्ट्स हैं वह यहां संग्रित किया गया है जिसकों के विद्यार्थियों को हम उनके पाठे का अंसार सुनवाते हैं या कोई विज्वल क्लिपिंग देखना चाहें तो वह हम उसके लिए लेब सेटप करके उसको दिखवाते हैं यहां पर तो सार संग्यार्थियों कोईस्झी में और तो सार कोईस्झी और र檬दयों कोईस्झी और सुनवाते हैं यही हैं संग्यों कर दो कर तो सार कोईस्झी और तो मятे… चाहिचे लिमा से लिमा में तीन डिपार्मेंट हैं तार्चल का बीएफेट दूर्चल का मस्टर्ड डिग्री फास्टेयर फाउंडेशन को त्री अस्पेशलेशन में हम लोग स्ट्री टाडि पॉर्ट श्री उट कार्विंग स्टोन कार्विंग है आइ म मॉऩरन मीडिया मेटल कास्टिं दो यह बीधाय में काम हूती कि羅 जो कि में इसका भीज में हमरा स्टुडेंट आते हैं देस्ट का का बीहुना ऑंचल से बीविन श्टेय्ट से बीनोस्टेट का उठ्षनाच बेसी बाग ज्यादा तो और है अधियर इडिक्षिशन में आते हैं मास्टा डिग्री इसका बाद को स्टुडेंट निहां से पीजडी भी करते हैं स्कॉलर और बिशेप भीधाय हैं अम लोग वूट कार्विंग स्टोन कार्विंग को बर अप करके स्टूडियो में काम करके अपना क्रीटिव फिल्म में आगे बढ़ते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं अब हम आप पहुंचे हैं विजूल आर्ट्स देपार्टमेंट के सामने और इसकी दो शाखाए हैं डिपार्टमेंट ऑफ स्कुल्चर और डिपार्टमेंट ऑफ ग्राफिक्स आईए आपके साथ मैं भी जानकारी लेती हूँ इस डिपार्टमेंट के स्विभाग के और क्या खास्यात हैं और बच्चे यहां पर आगर क्या सीखते हैं के बच्चे लेगे जास्यात हैं झाल झाल हम अभी बैते ही ग्राफिक्स रिपार्टमेंट में और मेरे साथ है यहां के एचटी भी नादास जी अब सर्ग्राफिक्स नाम सुनकर आप पूर धारना बना लेते हैं लेकिन यहां जो ग्राफिक्स है वो कुछ अलग भटकर है और उसके बारे में हम जानकारी लेंगे अजय हुआ कर दो. कर दो. तुम्हारी निगाहों में प्यार की गर्मी नहीं है तुम्ही मेरा अपने रास्ते में आना होने लगता है योजी में कुछ खत्म करने होगा उपनी हाद को और ये है मेरी सबसे पसंदिदा जगा यानि ड्रामा सेक्शन जो की हाली में शुरू हुआ है यहां देश भर से छात्र छात्राएं आकर सीखते हैं रंगमंच की A, B, C, D कुछ नाट्य प्रस्तुतियों की भरपूर ख्याती इसके शांदार आगाज का सभूत है इतने वर्ष, इतने वर्ष पीडा साहने के बात देवी एशुदर अपने पीडा का मान ना रख सकी? इसे बहुं सहनभूती भी होती है बिल्कुल क्यों आखिर क्यों राजकुमार से दार्थ को घर के सुक फैबों क्या पेच्छा जंगल का आश्य अधीक आकर्शन ज्यान पड़ा बात बिल्कु साभारन सीहल कर एक नारी का आकर्शन पुरिश को पुरिश बनाता है तो उसका अपकर्शन उसे गौतम बुद्ध बना दिता है प्राथा जेवी यश्य दड़ा दिशनी की रूप में दिक्षा ग्रहन करेगी और यहां यहां राज घर भृत्य होगा अपार्थ चलेगा यह क्या हो है मुझे हमारी कोशिश यह है कि जो दूसरे विश्य विद्याले हैं उसमें हमने यह ऐसा पाया कि ज़्यादा तर जो पाठिकरम संचालित होते हैं नाटक्स ठेट्र या एक्टिंग के संबंद में तो वो थियोरिकल ज़्यादा हो जाते हैं हमारी कोशिश यह है कि ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिकल इंपट हमारे स्टूडेंट्स को मिले और बाहर से जितने बड़े expert हैं, चाहए वो theater के expert हो चाहए वो filmों के expert हो हमारे साथ आई यहाँ पे हमारे बच्चों के साथ हमारे साथ वो काम करें और ताकि दोनों तरह के benefit उनको मिल सके कि एक unicity में हैं तो उनको academic benefit भी उनको मिले जितना उनका practical पक्ष मजबूत हो, उतना ही उनका थिवरी पक्ष भी मजबूत हो, तो हम दोनों में balance बनाने की कोशिश करते हैं, और यही कारण है कि हम लगातार theater festivals में जाते हैं, पूरे all over इंडिया में हम अपने बच्चों को ले के जाते हैं, लगातार हर महिने, डेड़ मह महिने, दो महिने में एक नाटे प्रस्तूतियां, वो किसी ने किसी माध्यम से, किसी ने किसी रूप में करते हैं, अलग-अलग शैलियों का हम उन्हें प्रसिक्षर देते हैं, ताकि वो जब बाहर जाएं, तो वो थोड़े पारंगत होके निकलें, न केवल acting, बलकि design के छे दोनों मीडियम को समझें, दोनों माध्यमों को समझें, तो ये हमने पार्ठे करम इस तरीके से